तो आ चुके Exercise 2.3 के क्वेश्चन 5 में। ये हमारी एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। तो बोला क्या है हमें, find the range of each of the following function. ये हमें तीन फंक्शन दिए हुए हैं, इन तीनों की हमें रेंज निकालनी है। ठीक है भाई, रेंज तो निकाल लेंगे, और हमें साथ में क्या दिया हुआ है, कंडीशन दी हुई है। जैसे अगर ये एक वैल्यू है, एक इक्वेशन हो गई, जैसे मान लो मतलब फंक्शन हो गया f x is equals to two minus three x, तो हमें इसकी एक वो दी हुई है, कंडीशन दी हुई है कि एक्स बिलोंग्स टू आर है, मतलब एक्स बिलोंग्स टू आर मतलब x is a real number. यही चीज हो गई, ये तीनों एक ही चीज लिखी हुई है, एक्स बिलोंग्स टू आर मतलब x is a real number, एक ही चीज होती है। और इसने दे दिया एक्स बड़ा है जीरो से। ठीक है, तो फर्स्ट वाला कर लेते हैं एक बार। तो ये मैंने y is equals to two minus three x लिखा, क्यों? क्योंकि एफ एक्स को हम y भी लिख सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट पार्ट चल रहा है तो एफ एक्स की जगह पे मैंने y लिख दिया, मतलब y is equals to two minus three x. और हमें साथ में कंडीशन भी दी हुई है x belongs to r और x बड़ा है जीरो से। तो मैंने सोचा यार जब भी रियल नंबर की बात होती है ना, मतलब जब भी रियल नंबर की बात हो तो ओपन ब्रैकेट और क्लोज ब्रैकेट हमारे साथ में ही चलेंगे। ठीक है, ये वाला ओपन हो गया और ये वाला क्लोज हो गया। ये क्लोज ब्रैकेट होता है, दोनों तरफ अगर कोई नंबर के आसपास ऐसे लगा दो तो ये क्लोज ब्रैकेट हो गया, और अगर कोई नंबर के आसपास ऐसे लगा दो तो ये ओपन ब्रैकेट हो गया। ठीक, अब ये दोनों ब्रैकेट काम कैसे आते हैं, तो जैसे हमें कोई नंबर लाइन दी हुई है, ठीक है, ये नंबर लाइन दी हुई है जीरो वन, फिर one point one, one point two ऐसे करके टू थ्री फोर, फिर इधर से माइनस का वन, माइनस का two point one, two minus का टू पॉइंट टू, माइनस का टू पॉइंट थ्री, ऐसे ही थ्री पॉइंट वन माइनस का, ऐसे ही माइनस का फोर हो गया, ऐसे माइनस का फाइव हो गया। तो रियल नंबर क्या होता है, one point one, one point two, one point three, ऐसे सारे रियल नंबर होंगे। हम इसको छोटा करने के लिए, मतलब शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए इन ब्रैकेट का यूज करते हैं। अगर हमें बोल दिया कि आंसर हमारा टू से लेकर थ्री तक आ रहा है, और टू से लेकर जितनी भी वैल्यू है थ्री तक जा रही है, मतलब two point one, two point two, two point three, two point four, two भी इंक्लूडेड होगा उसमें, थ्री भी इंक्लूडेड है, और इन दोनों के बीच की सारी वैल्यू मतलब टू पॉइंट नाइन तक, टू पॉइंट वन से लेकर टू पॉइंट नाइन तक वो भी लिखनी है। तो ऐसे लिखोगे क्या कि भैया आंसर इक्वल्स टू two point one और टू भी इंक्लूडेड है, टू पॉइंट टू, टू पॉइंट थ्री, फिर टू पॉइंट फोर, ऐसे कहाँ तक लिखोगे, थ्री तक लिख दोगे। अच्छा, उसने टू से नाइन तक बोल दिया तो three point one, three point two, four point one, four point two, ऐसे फोर पॉइंट नाइन, फाइव पॉइंट one, five point two, five point nine, ऐसे चलते रहोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो जैसे हमें अगर टू से लेकर थ्री तक लिखना है तो मैं टू कॉमा थ्री तो लिख दूंगा। अब ब्रैकेट कौन सा लगाएंगे इसके अंदर अपन, अगर टू इंक्लूडेड है, है इसे मैंने कहा है कि टू से लेकर थ्री तक करना है, टू भी इंक्लूडेड है और थ्री भी इंक्लूडेड है इसमें, तो जब दोनों तरफ इंक्लूडेड हो दोनों नंबर तो ये वाला ब्रैकेट लगता है। कौन सा वाला, क्लोज ब्रैकेट। तो इधर भी मैंने क्लोज लगा दिया, इधर भी क्लोज लगा दिया। अच्छा, अगर टू और थ्री इंक्लूडेड नहीं करूं मैं, टू पॉइंट वन से लेकर टू पॉइंट नाइन तक करूं, ठीक है, तो टू ठीक कॉमा थ्री ही लिखूंगा मैं, पर अब ब्रैकेट क्या आ जाएगा, ये वाला ओपन ब्रैकेट, मतलब इसमें टू इंक्लूडेड नहीं है, टू पॉइंट वन से चालू हो रहा है, और थ्री इंक्लूडेड नहीं है, थ्री से पहले भी खत्म हो रहा है टू पॉइंट नाइन तक। अच्छा, हमें ऐसे बोल दिया कि टू से लेकर थ्री तक तो है, मतलब पर उसमें टू इंक्लूडेड नहीं है। हमारा आंसर क्या है कि टू पॉइंट वन से लेकर हमें थ्री तक जाना है, two point one, two point two, two point three ऐसे करके हमें टू पॉइंट नाइन और फिर थ्री तक जाना है। तो मतलब इसमें टू इंक्लूडेड नहीं है, तो हम क्या करेंगे भाई, थ्री इंक्लूडेड है मुझे पता है, ठीक है, थ्री इंक्लूडेड है यहाँ पे, तो ये थोड़ा सा यहाँ पे, हाँ ये इसमें थ्री इंक्लूडेड है, ठीक, two point nine to two point nine तक, फिर थ्री इंक्लूडेड है, टू पॉइंट वन से ले रहे हैं मतलब टू इंक्लूडेड नहीं होगा, तो जो इंक्लूडेड नहीं हो उसके सामने ऐसे वाला ब्रैकेट, ओपन ब्रैकेट, और थ्री इंक्लूडेड है तो इसके सामने क्लोज वाला ब्रैकेट, ऐसे भी आ सकता है हमारे पास आंसर, ठीक है, ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, हमें ये दोनों तरफ अगर ओपन ब्रैकेट है तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि भाई इसमें टू इंक्लूडेड नहीं है तो मैं क्या लिख सकता हूँ, टू पॉइंट वन से लेकर इसमें थ्री भी इंक्लूडेड नहीं है टू पॉइंट नाइन तक, और फिर मैं ये वाला क्लोज ब्रैकेट लगा सकता हूँ। अब ऐसा क्यों करा, थोड़ा सा ध्यान से समझो भाई, टू इंक्लूडेड नहीं है मतलब टू के बाद से ही चालू होगा, टू के बाद से जब चालू होगा मतलब वो इंक्लूडेड होगा, और इंक्लूडेड होगा तो ये वाला ब्रैकेट लगता है। थ्री इंक्लूडेड नहीं है मतलब थ्री से कम वाला तो इंक्लूडेड होगा ही सही, और थ्री के कम वाला इंक्लूडेड होगा तो इंक्लूडेड वाला ब्रैकेट कौन सा होता है, ये वाला होता है। ब्रैकेट का यूज कहाँ करना है इतना समझ में आ चुका है सब लोगों को, फिर भी टेंशन मत लो, धीरे धीरे मैं जैसे जैसे पढ़ाता जा रहा हूँ वैसे पढ़ते जाओ, समझ में आ जाएगा। तो ये तो ब्रैकेट की बात हो गई, हम क्वेश्चन वन कर रहे थे, ये थोड़ा सा मैंने समझा दिया, क्वेश्चन वन में नहीं है ये, क्वेश्चन वन में ऐसा है y is equals to two minus three x, x belongs to natural, uh, sorry real number, और x बड़ा है जीरो से, ठीक। अब देखो हमें डोमेन निकालने को नहीं बोला, हमें क्वेश्चन में क्या बोला है, इन तीनों मतलब जो हमें तीन ऑप्शन दे रखे हैं, वन टू थ्री पार्ट दे रखे हैं, इन तीनों की हमें रेंज निकालनी है। तो हम फर्स्ट पार्ट कर रहे हैं, हमें डोमेन नहीं निकालना, फिर भी हम अगर डोमेन निकालें तो मुझे पता है कि डोमेन तो यही हो गया भाई, आंसर सॉल्यूशन इधर से चालू करना है अपन को, ठीक है। मुझे क्या पता है कि डोमेन सारी क्या होती हैं, एक्स की वैल्यूज, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक तो इसने बोल दिया x belongs to real number, और एक इसने बोल दिया एक्स बड़ा है जीरो से, मतलब नेगेटिव कोई वैल्यू नहीं आएगी, ठीक है। तो जब जीरो से बड़ा होगा तो उसमें क्या होगा, जीरो इंक्लूडेड नहीं होगा, है ना भाई। इसने जीरो से बड़ा बोला, ऐसे थोड़ी बोला जीरो से बड़ा और इक्वल्स टू जीरो, इसने सिर्फ जीरो से बड़ा बोला, मतलब जीरो इंक्लूडेड नहीं है। और जीरो से बड़ा कहां तक जा रहा है हमें ये पता नहीं है, तो हम इन्फिनिटी तक लेंगे, ठीक है। मतलब डोमेन क्या आ गया, जीरो से लेकर इनफाइनाइट तक। भाई जीरो से एक्स बड़ा है और एक्स क्या है, रियल नंबर है, तो बड़े तो पॉजिटिव वैल्यू हुई जीरो से सारी, और सारी पॉजिटिव वैल्यू मुझे पता थोड़ी है, इसने रोका थोड़ी है कि भाई जीरो से फाइव तक ही है, जीरो से बड़ा चार तक है, या फिर जीरो से बड़ा थ्री तक है। इसने बोला जीरो से बड़ा है, अब बड़ा तो कितना भी हो सकता है, इनफाइनाइट तक हो सकता है, तो जीरो से लेकर इनफाइनाइट तो हो गया, ठीक है। अब जीरो इंक्लूडेड नहीं था इसमें, तो इन जो इंक्लूडेड नहीं होता उस पर ये वाला ब्रैकेट लगाते हैं। अब समझ में आ गया मैंने क्यों समझाया था वो ब्रैकेट वाली चीज। और जब इन्फिनिटी आए तो ये तो पक्का है कि इन्फिनिटी कहीं भी दिख जाए ना, ओपन ब्रैकेट लगा दो, पक्का है ये, कहीं भी यूज करोगे काम आएगा, ये पक्का है। अगर हमें माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी प्लस का दे दे तो दोनों तरफ ओपन ब्रैकेट लगेगा, हमें कोई जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक दे दे तो इन्फिनिटी के पास तो ओपन ही लगेगा, बाकी हमें केस क्या दे रखा है वो जीरो पे डिपेंड करेगा कि जीरो पे क्लोज लगेगा या ओपन लगेगा, है ना। पर इन्फिनिटी की बात बता रहा हूं मैं, ये केस पक्का है कि भैया इन्फिनिटी के पास ओपन ब्रैकेट ही लगेगा। फाइव से लेकर इन्फिनिटी तक दे दिया तो भी ओपन ब्रैकेट, मतलब ये जान लो कि ये अब हो गया फिक्स है ये कि इन्फिनिटी या फिर माइनस इन्फिनिटी जहां भी आ जाए वहां सोचना नहीं है, डायरेक्ट ओपन ब्रैकेट लगा दो, चाहे ये क्लोज ब्रैकेट के बोल रहा हो क्वेश्चन, पर हमें ओपन ब्रैकेट ही लगाना है, बस ये याद रखना है, ठीक है। तो हमने डोमेन तो निकाल लिया, ये मैंने समझाया था, ठीक है। ये आंसर यहाँ से चालू हुआ है, हमने डोमेन निकाल लिया कि भैया जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक इसने हमें बता दिया। डोमेन एक्स की वैल्यू होती है और इसने ये दे रखी थी x belongs to real number और एक्स बड़ा है जीरो से। अब आधे बच्चे कहेंगे हमें डोमेन निकालने को बोला नहीं था फिर भी क्यों निकाला, भैया ये प्लस पॉइंट हो जाएगा एक तरह से, जिसको नहीं निकालना मत निकालो, हमें तो मेन है कि भैया रेंज निकालनी है, ठीक है। क्वेश्चन में यही पूछा हमें कि रेंज बताओ, डोमेन जिसको बताना बता दो, क्योंकि मैंने समझा दिया कि भैया डोमेन कैसे निकलेगा, जो हमें क्वेश्चन में ही दे रखा है एक्स की वैल्यू, तो उससे हमारा डोमेन निकल गया। अब हमें मेन चीज निकालनी है रेंज, तो रेंज के लिए हमें कोई कंडीशन चाहिए और मेरे पास कंडीशन है कि x बड़ा है जीरो से, तो मैं इसी को ही उठा के चलता हूं कि भैया x बड़ा है जीरो से, ठीक है। क्वेश्चन में से कोई कंडीशन देखनी थी, और अगर कंडीशन नहीं दे रखी हो तो हम बना लेंगे थोड़ी बहुत। तो हमने ये उठा लिया कि x बड़ा है जीरो से। अब मुझे इस कंडीशन को लेके चलना है और ये चीज बनानी है, मतलब टू माइनस थ्री एक्स बनाना है। इधर x की जगह पे मुझे टू माइनस थ्री एक्स बनाना है और फिर ये बड़ा होगा जीरो से, ठीक है। तो मैंने अब इसको देखा और इसके साथ साथ चलना है मेरे को, इसको भी लेके चलना है। तो जैसे मैंने यहाँ पे देखा कि भैया थ्री एक्स है, ठीक है, तो मुझे x के साथ थ्री लाना पड़ेगा। तो मैं क्या both side multiply by three कर सकता हूं, तो मैंने कर दिया multiply, multiply both side by three. तो जब मैंने थ्री को x से मल्टीप्लाई करा तो थ्री एक्स आ गया, बड़ा का साइन बड़ा ही रहेगा, और जीरो को थ्री से मल्टीप्लाई करा तो जीरो ही रहेगा, मुझे पता है, ठीक है। अब मेरा थ्री एक्स तो ये आ चुका है। अब मैंने कहा इसके आगे माइनस भी है तो मुझे दोनों तरफ माइनस भी लाना पड़ेगा। तो मैंने क्या कहा कि भैया माइनस वन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम, है ना। तो मैंने वापस लिख दिया मल्टीप्लाई, दिख नहीं रहा शायद से, हाँ अब सही है। तो मल्टीप्लाई अपन माइनस वन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अगर इधर माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया तो माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा और जीरो इंटू माइनस वन तो वैसे ही जीरो होता है। तो मल्टीप्लाई बोथ साइड, दोनों तरफ ही करना पड़ेगा, multiply both side by minus one. तो जब मैंने इसको माइनस वन से करा मतलब माइनस का वन इंटू थ्री एक्स, ये बड़ा का साइन ऐसा का ऐसा ही, जीरो इंटू माइनस का वन, तो ये क्या हो गया माइनस का थ्री एक्स ठीक है, अरे पेन को क्या हो गया, हाँ तो क्या था हमारा माइनस का थ्री एक्स, बड़ा का साइन बड़ा ही, zero into minus one zero. अब मैंने देखा कि यहाँ पे टू भी है तो मैं टू को भी कर दूंगा, पर क्या टू को मल्टीप्लाई करेंगे? नहीं करेंगे भाई, टू मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टू इंटू थ्री एक्स तो सिक्स एक्स हो जाएगा माइनस का। टू को करेंगे ऐड, ठीक, add two to both side, ठीक है, हमने दोनों तरफ टू को ऐड करा, मतलब टू, भाई टू प्लस करा ना, तो सबसे पहले माइनस का थ्री एक्स यहीं रहेगा, ठीक है, इसमें मैंने प्लस टू करा, बड़ा का साइन बड़ा ही, जीरो में मैंने प्लस टू करा, इतना क्लियर है, ठीक है। मैंने क्वेश्चन में देखा कि इधर टू है तो मैंने टू को ऐड करा। अब इसको कैसे भी लिख सकते हैं हम, टू को आगे रख दो, बाकी माइनस का थ्री एक्स ऐसे रख दो, ऐसे भी लिख सकते हैं। और जीरो प्लस टू क्या हो गया, टू हो गया। अच्छा अब ये तो हो गया, पर मैंने क्या बताया था कि जब भी हम बोथ साइड माइनस से मल्टीप्लाई करें और बीच में कुछ ऐसा बड़ा वाला साइन, ऐसे बड़ा स्मॉलर देन या ग्रेटर देन, ऐसा कोई भी साइन आ गया, अगर ऐसा कोई भी साइन आ गया और दोनों तरफ हमें माइनस से मल्टीप्लाई करना है तो साइन चेंज हो जाता है, ठीक है। तो साइन यहां से हमने माइनस वन मल्टीप्लाई करा था तो यहां से साइन ऐसा हो जाएगा, क्लियर है। तो ऐसे ही हमें यहां पे भी साइन चेंज ही रहेगा, अब अपना साइन ही चेंज रहेगा यहाँ पे भी, ठीक है। तो अब इससे आगे क्या करें, मैंने देखा टू माइनस थ्री एक्स हो गया, ठीक है, टू माइनस थ्री एक्स हो गया, मतलब टू माइनस थ्री एक्स छोटा है टू से, इतना क्लियर है। और यही चीज क्या है अपनी रेंज है। तो मैंने क्या देखा भाई, यही तो रेंज हुई ना हमारी, क्या क्या था यहाँ पे ऊपर, y is equals to two minus three x, तो यहाँ पे टू माइनस थ्री एक्स को मैं y लिख सकता हूं ना, तो y ब-, छोटा है टू से, ये एक चीज हो गई, ठीक है। तो मतलब मुझे y की वैल्यू निकालनी है। अब टू से छोटी है y की वैल्यू, मुझे मैंने तो यार टू से छोटी तो बहुत कुछ होती है, इसने बोला क्या हमें टू से छोटी है, है ना, मतलब इसमें टू इंक्लूडेड नहीं होगा, तो टू इंक्लूडेड नहीं होगा। अब टू से छोटी तो माइनस इन्फिनिटी तक जाएगी भाई, हमें बोलता है या फिर टू से, अ, नेगेटिव वन तक है, टू से छोटा, छोटा तो काफी छोटा जाएगा, फिर टू से छोटा, या फिर हमें बोलता कि टू से लेकर माइनस टू तक है, टू से छोटा, टू से छोटे की हमें कुछ वैल्यू दी होती कि भाई यहीं तक है छोटा। अब इसने बोला टू से छोटा तो माइनस इन्फिनिटी तक जाएगा, ठीक है। तो मतलब मैंने लिख दिया माइनस इन्फिनिटी से टू तक, एक चीज ये हो गई, मतलब एक तरह से ये रेंज मानो, ठीक है, रेंज होती है हमारी y की वैल्यू। क्या हुई y की वैल्यू, ये चीज हो गई माइनस इन्फिनिटी से टू तक, मतलब टू से छोटी, टू इंक्लूडेड नहीं है इसलिए मैंने ये वाला ब्रैकेट लगाया, ठीक है। और मैंने क्या कहा था, इन्फिनिटी हो चाहे माइनस इन्फिनिटी हो उसके साथ ये वाला ही ब्रैकेट लगता है, तो मैंने इधर भी ये वाला ब्रैकेट लगा दिया। अब ये वाला क्या ब्रैकेट, ओपन ब्रैकेट, ठीक है, इधर भी ओपन ब्रैकेट, इधर भी ओपन ब्रैकेट। अब इस क्वेश्चन को मैं एक और बार ढंग से समझा देता हूं।
भाई हमें ये कंडीशन दे रखी थी, मतलब x बड़ा है जीरो से, ठीक, x belongs to real number, और हमें ये इक्वेशन दे रखी थी कि भैया f x is equals to two minus three x. F x की जगह पे मुझे पता है y मैं लिख सकता हूँ क्योंकि f x is equals to y होता है, मैंने बहुत बार समझा रखा है, सबको बता रखा है ढंग से, ठीक। तो हमने डोमेन निकाला, ये प्लस पॉइंट है, बाकी हम चालू यहाँ से करेंगे अगर हमें रेंज निकालनी है तो हम डोमेन निकाल सकते हैं। मैंने डोमेन आपको ऊपर समझा ही दिया ढंग से कि भाई x belongs to real number तो है, पर हमें क्या दे रखा है, जीरो से बड़ा है x। अब जीरो इंक्लूडेड नहीं है और सारा बड़ा है x, मतलब पॉजिटिव इन्फिनिटी तक, इन्फिनिटी या फिर माइनस इन्फिनिटी आया उसमें ये ओपन ब्रैकेट लगेगा, और जीरो तो इंक्लूडेड है ही नहीं तो ओपन ब्रैकेट लगेगा ही सही। रेंज चालू होती है यहाँ से, x बड़ा है जीरो से, तो मुझे ये वाली इक्वेशन बनानी थी टू माइनस थ्री एक्स, तो मैं उसको y के इक्वल कर देता क्योंकि y equals to two minus three x है। तो x की जगह पे मैंने दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया थ्री से, ठीक है, जीरो इंटू थ्री भी जीरो ही हो गया एक तरह से। तो अब मैंने देखा यहाँ पे माइनस भी है, तो मैंने माइनस वन से दोनों तरफ मल्टीप्लाई करा, और जब भी हम नेगेटिव को दोनों तरफ बोथ साइड मल्टीप्लाई करते हैं तो बीच में अगर ऐसा वाला साइन हो या फिर ऐसा वाला साइन हो वो उल्टा हो जाता है। अगर ऐसा वाला साइन है और हम दोनों तरफ नेगेटिव कर रहे हैं तो वो ऐसे में बदल जाएगा, अगर ऐसा वाला साइन है दोनों तरफ नेगेटिव मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वो इसमें बदल जाएगा, ठीक है। तो हमारा ये ग्रेटर देन था कि भैया जीरो से बड़ा है एक्स, तो ये क्या हो गया, स्मॉलर देन हो गया, मतलब जीरो से छोटा है, जो भी है जीरो से छोटा है। अब माइनस भी आ गया दोनों तरफ, मतलब दोनों तरफ क्या एक ही तरफ, क्योंकि जीरो इंटू माइनस वन तो जीरो ही होता है। अब मैंने देखा टू भी है इधर, तो मैंने दोनों तरफ टू को ऐड करा, टू को ऐड करने पर ये इतना आ गया मेरे पास, और मुझे पता है ये two minus three x y के इक्वल है, तो मैंने इसकी जगह वाई लिख दिया। तो मुझे पता चला कि वाई छोटा है टू से, और टू से छोटा तो कितनी सारी वैल्यू हो सकती है, टू इंक्लूडेड नहीं है और टू से छोटा माइनस इन्फिनिटी तक। तो जब कुछ इंक्लूडेड नहीं हो तो ये ओपन ब्रैकेट लगता है, और माइनस इन्फिनिटी हो या फिर इन्फिनिटी हो तो वो भी ओपन ही ब्रैकेट लगता है। तो ये हमारी रेंज निकल के आ चुकी है, ये हमारा मेन आंसर, यही पूछा था हमसे। जितने भी लोग यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट लगा के आएंगे उनका सब गलत हो जाएगा, ओपन ही ब्रैकेट लगेगा दोनों तरफ। तो अब कर लेते हैं क्वेश्चन फाइव का सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट भी ऐसे ही सेम होगा, एफ एक्स की जगह पे सबसे पहले y is equals to x square plus का टू एक्स ये दे रखा है हमें, और साथ में क्या है x is a real number दे रखा है। अब इसमें हमें कोई कंडीशन नहीं दी हुई कि भैया x बड़ा है इससे, x छोटा है इससे, तो मैं एक तरह से ये मान लेता हूं कि एक्स स्क्वायर, अब मुझे पता ही है कि एक्स स्क्वायर बड़ा होगा और इक्वल होगा जीरो के, ठीक है। अब x की जगह पे कुछ भी वैल्यू डाल लो, माइनस की वैल्यू डाल लो वो भी बड़ा आएगा जीरो से। अच्छा अगर जीरो डालोगे तो इक्वल आएगा जीरो के, और अगर कोई सी भी पॉजिटिव वैल्यू डालोगे तो भी बड़ा और इक्वल ही आएगा जीरो के, ठीक है। तो मैंने इसको उठा लिया, मतलब एक्स स्क्वायर बड़ा होगा और इक्वल होगा जीरो के, क्योंकि किसी भी नंबर का स्क्वायर कर लो जीरो से बड़ा आएगा, या फिर जीरो का स्क्वायर करोगे तो जीरो के इक्वल आएगा, ठीक है। तो मैंने ये लिख दिया कि एक्स स्क्वायर बड़ा है और इक्वल है जीरो के। अब इस चीज को लेके हमें ये बनाना है, ठीक है। मैंने एक्स स्क्वायर यहां से उठाया था, इसी चीज को लेके हमें ये बनाना है। तो अब मैंने देखा एक्स स्क्वायर तो है हमारे पास, दोनों साइड प्लस टू कर दूं तो सेम हो जाएगा, तो add two to both sides. ये तो बहुत छोटा सा आंसर है। फाइव का second part, x square plus का टू, इधर भी क्या कर दिया प्लस का टू, तो ये क्या आ गया एक्स स्क्वायर प्लस टू बड़ा है और इक्वल है टू के। ठीक, अब मुझे ये पता है ये हमें क्वेश्चन में दे रखा है y की वैल्यू, मतलब ये y के बराबर दे रखा है, तो ये क्या आ गया y बड़ा है और इक्वल है टू के। अब इसने ये बोल दिया कि टू के इक्वल है, मतलब टू तो इंक्लूडेड होगा ही होगा, मुझे ये पता चल गया। अच्छा टू से बड़ा, इसने कोई हमें नहीं रोका, इसने बोल दिया टू से बड़ा मतलब इन्फिनिटी तक जा सकता है पॉजिटिव, तो ये हो गया टू से लेकर इन्फिनिटी तक। अब इन्फिनिटी दिख गई तो मैंने ओपन ब्रैकेट लगा दिया, और टू इंक्लूडेड है तो मैंने यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट लगा दिया, और यही हमारा आंसर हो गया, मतलब रेंज की वैल्यू। तो आ चुके हैं थर्ड पार्ट पे। इसमें भी हमें क्या दे रखा है, f x is equals to x, तो एफ एक्स की जगह पे वाई रख दो, y is equals to x, ये तो ऐसे ही खत्म हो जाएगा। हमें कंडीशन दे रखी है x is a real number, तो डोमेन होता है एक्स की वैल्यू मुझे पता है, domain is equals to x होता है, और एक्स क्या है रियल नंबर्स है। ठीक है, ये हमें बोल दिया इसने कि x is a real number. तो जब डोमेन एक्स की वैल्यू रियल नंबर है तो मुझे पता है कि एक्स और वाई इक्वल है, तो रेंज भी क्या हो जाएगी रियल नंबर। ये हमारा आंसर था, रेंज निकालनी थी, रेंज आ चुकी है भाई। F x is equals to x था, एफ एक्स की जगह पे वाई रखा, मतलब y is equals to x हो गया। X is a real number हमें दे ही रखा था, तो जब एक्स रियल नंबर है तो वाई भी रियल नंबर होगा नहीं होगा, मतलब डोमेन रियल नंबर है तो एक्स भी क्या हो जाएगा, मतलब वाई रेंज की वैल्यू भी क्या हो जाएगी रियल नंबर। तो ये हमारा आंसर आ चुका है, थर्ड पार्ट भी खत्म, क्वेश्चन फाइव हमारा यहीं पे खत्म होता है और Exercise 2.3 भी खत्म होती है। अब मिलते हैं Ch. 3 में।